हेलो दोस्तों, kamai ka adda यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे एक ऐसे धमाकेदार स्टॉक के बारे में जो यहाँ पर अपने क्वार्टर थ्री रिजल्ट के अंदर सभी के दोस्तों होश उड़ा रहा है और कंपनी पैसे भी बहुत से अच्छे निवेशक को कमा कर भी दे रही है। हम जिस स्टॉक के बारे में बात करें उसके आज क्वार्टर थ्री के रिजल्ट अनाउंस हो चुके हैं। एंड दोस्तों कंपनी ने 57% का रिटर्न, सॉरी यहाँ पर जो ग्रोथ है प्रॉफिट में दिखाई है और एक दिन में निवेशक को 13% की तेज़ी भी दिखा दी, यानी कि अभी इसके अंदर और बहुत बढ़िया पोटेंशियल है। और शेयर प्राइस अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो वो सिर्फ और सिर्फ 77 रुपीज़ पर ट्रेड कर रहा है। तो चलिए दोस्तों, ऐसे इंटरेस्टिंग जो कंपनी के डिटेल्स है हम इस वीडियो में अंडरस्टैंडिंग करेंगे। छोटा शेयर है बोलकर इस स्टॉक के तरफ हमारा अट्रैक्शन यहाँ पर रहना चाहिए, ऐसा बिल्कुल नहीं। हम सभी को कंपनीज जो यहाँ पर ग्रोथ कर कर दिखाने का पोटेंशियल रखते हैं वैसे यहाँ पर कंपनीज को स्टडी करना चाहिए। हर कोई कंपनी ऑलरेडी बड़ी नहीं होती है, वो धीरे धीरे इम्प्रूव अपने आप होते जाती है। तो अभी कंपनी के हम रिजल्ट को स्टडी करेंगे। यहाँ पर हम दोस्तों जो कंपनी के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं उसका नाम है idbi bank. इसके आज क्वार्टर थ्री के रिजल्ट अनाउंस हो चुके हैं और हम पहले कंपनी के स्टैंडर्ड रिजल्ट को स्टडी करेंगे और सभी फिगर्स इन करोड़ में है। तो आप सभी को डायरेक्टली यहाँ पर मैं पहले कंपनी का टोटल दोस्तों इनकम बता देता हूँ, जिससे आप सभी को पता चले। पिछले साल जो 2022 में दिसंबर महीने में ये कंपनी idbi bank कमा रही थी इनकम 6088, यहाँ पर दोस्तों करोड़ों में वो बढ़कर हो चुका है इनकम 7514 करोड़। तो यानी कंपनी के इनकम में देखिए कितना बड़ा यहाँ पर हमें जो परफॉर्मेंस देखने को मिला है वो काफ़ी अच्छा है। एंड आप क्वार्टरली बेसिस पर देखेंगे 6924 से इनकम बढ़कर 7514 हो चुका है। तो कंपनी के ईयरली एंड क्वार्टरली इनकम में आपको एक बड़ा यहाँ पर मूव देखने को मिलेगा, यानी कि अच्छी खासी तेज़ी दिखाई दे रही है। तो ये तो इनकम की बात हो गई। अब दोस्तों हम अगर कंपनी के net profit for the period से रिलेटेड देखें तो वो भी काफ़ी आपको धमाकेदार देखने को मिलेंगे डिटेल्स, आप यहाँ पर देख सकते हैं। पिछले साल कंपनी idbi bank 927 crore का प्रॉफिट कमा रही थी और वो दोस्तों अभी बढ़कर 1458 करोड़ हो चुका है। तो बहुत ही अच्छा प्रॉफिट जनरेट हुआ है ईयरली बेसिस पर। एंड अगर क्वार्टरली देखेंगे तो वो यहाँ पर 1323 जो था यहाँ पर सितंबर 2023 का, वो दोस्तों अभी बढ़कर 2024 में, यानी कि तेईस के ही कह सकते हैं हम, दिसंबर 2023 के जो अभी ये क्वार्टर के रिजल्ट है थर्ड के और ये सेकंड के थे। तो आप देख रहे हो कि यहाँ पर भी कंपनी ने नेट प्रॉफिट अच्छा ही जनरेट किया है। अभी देखिए किसी भी कंपनी को यहाँ पर हम ट्रैक करते हैं या समझते हैं उसके रिजल्ट को प्रॉफिट से, तो बिल्कुल प्रॉफिट तो दिखाई दे रहा है, बट दोस्तों जो बैंक होते हैं उनके अंदर एनपीए भी देखना ज़रूरी होते हैं। तो एनपीए वगैरह के अगर आप यहाँ पर रेशियो वगैरह देखना चाहते हैं तो बिल्कुल स्टडी कर सकते हैं। देखिए नेट जो यहाँ पर एनपीए होते हैं या ग्रॉस एनपीए दोनों की इंफॉर्मेशन आपको नजर आएगी। देखिए बिल्कुल आप देख सकते हैं एनपीए यहाँ पर इनके घट रहे हैं, ये सबसे अच्छी बात है। और ये दोस्तों यहाँ पर दोस्तों जो एनपीए होते हैं उसके अंदर कुछ अमाउंट भी आप यहाँ पर देख सकते हो या रेशो भी रहते हैं, ये भी आपको देखने को मिलेगा। खास कर कर ये देखिए यहाँ पर ये चीज़ आपको बता इसलिए रहा हूँ कि आप ज़िंदगी में कभी भी किसी बैंक के रिजल्ट देखने जाओ तो ये चीज़ें देख कर आप आगे बढ़ पाए। देखिए एनपीए अमाउंट एंड रेशो इस कॉलम में होते हैं और ये ग्रॉस एनपीए ये ऊपर के और नीचे नेट एनपीए ये दोनों अमाउंट वाले हैं दोस्तों। बोले तो नॉन परफॉर्मिंग एसेट, कंपनी किसी को कर्जा दे देती है और वो कर्जा वसूल नहीं कर पाती है तो उसे यहाँ पर एनपीए में वो डाल देते हैं। तो उसके रेशियो भी होते हैं, वो नीचे है देखिए परसेंटेज में, तो वो भी आपको मैं दिखाना चाहूँगा। देखिए बिल्कुल आप यहाँ पर स्टडी कर सकते हैं क्या यहाँ पर एनपीए था दोस्तों तेरह, वो यहाँ पर घटकर अभी फोर ही यहाँ पर हो चुका है। ये हम ऐसा पढ़ सकते हैं thirteen point eight two percent जो एनपीए था वो घटकर फोर पॉइंट सिक्स नाइन हो चुका है, तो एक अच्छी बात है। एंड क्वार्टरली बेसिस पर आल्सो थोड़ा सा यहाँ पर एनपीए घट चुके हैं, यानी एनपीए बढ़ना नहीं चाहिए, घटे तो बहुत अच्छी बात है। ये हो गए दोस्तों हमने रिजल्ट देखे स्टैंडर्ड के। अब मैं कंसोलिडेट के रिजल्ट भी बताता हूँ। उसके अंदर डायरेक्टली यहाँ पर हम जो कंपनी के इनकम के फिगर्स है वो यहाँ पर हम फिगर आउट करेंगे। बिल्कुल आप देख सकते हैं यहाँ पर भी कंपनी का इनकम हमें अच्छे तेज़ी से बढ़ते हुए दिखाई दे रहा है idbi bank का। एंड दोस्तों अगर आप प्रॉफिट देखेंगे कंपनी का जो यहाँ पर कंपनी ने पेश किया है वो भी काफ़ी अच्छा ही है, बिल्कुल दिखाई दे रहा है। मैं आपको अभी ये जो कंसोलिडेट के रिजल्ट बता रहा हूँ इसके अंदर देखिए बहुत से फैक्टर्स इंक्लूड होते हैं, तो हम सभी को नेट जो प्रॉफिट है वो आप सभी के लिए देखना काफ़ी ज़बरदस्त है। देखिए ये देखिए बिल्कुल कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो आपको इम्प्रूवमेंट में देखने को मिलेगा। ये देखिए तो कंपनी नेट प्रॉफिट अच्छा खासा कमा रही है, वो यहाँ पर दिखाई दे रहा है, चाहे क्वार्टरली रहने दो या ईयरली बेसिस पर इम्प्रूवमेंट है एंड स्टैंडर्ड रहने दो या कंसोलिडेट, यहाँ पर भी ग्रोथ दिखाई दे रही है। अगर दोस्तों आप idbi bank के रिजल्ट को देखना चाहते हैं या परसेंटेज में किस तरीके से वो समझना चाहते हैं तो ये देखिए, IDBI bank quarter three financial year 2024 result net profit up 57.3% year on basis to rupees 1458 crore nil growth यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो एक अच्छे रिजल्ट है ये, हम यहाँ पर ये सभी डाटा देखकर कह सकते हैं दोस्तों। और इस स्टॉक में आज हमें 12 से 13 परसेंट की तेज़ी देखने को मिली है। काफ़ी बड़ी इंप्रूवमेंट बहुत यहाँ पर स्टॉक ने अच्छी दिखाई है और एक्सपेक्टेशन अभी इस स्टॉक से अच्छे है दोस्तों, क्योंकि इसने एक बढ़िया रिकॉर्ड पहले क्रिएट किया था यहाँ पर 69 का, उसके बाद में करेक्ट होकर ये 60 पर आ गया था और आज देखिए कहाँ पर है। तो नया इतिहास तो ये स्टॉक बना सकता है। अभी देखिए थोड़ा इसको स्टडी करने के लिए आपको थोड़ा यहाँ पर स्टॉक को ये जो इसके लेवल्स है उसको समझकर आगे बढ़ना चाहिए। ये स्टॉक देखिए अभी ये जो लगभग हम कह सकते हैं दोस्तों ये 2018 का लेवल है 73 का, वो ब्रेक किया है idbi bank ने। अभी एक्सपेक्टेशन इससे आगे के रहेंगे और वो रहेगा दोस्तों 85 का। 85 का लेवल भी ये जल्द ब्रेक कर सकता है, तो आपकी नज़रें थोड़ी स्टॉक पर रहनी चाहिए। Thank you so much, further study ज़रूर कीजिए।